हेलो एवरीवन, कैसे सभी लोग? उम्मीद करता हूँ सभी लोग बहुत अच्छे होंगे। Welcome back to Padhle Tenthies। और हमारा आज का ये जो वीडियो है यार, ये कंप्लीटली डेडिकेटेड है रिवीजन को लेकर। मतलब आज हम लोग ये सारे डाउट्स रिवीजन को लेकर क्लियर करने वाले हैं। मैं देखता हूँ बहुत सारे बच्चों को, भैया ऐसा क्या फ़र्क है मुझ में और उस टॉपर में कि मैं एक एवरेज बच्चा हूँ। मतलब जो बच्चे खुद को ऐसा सोचते हैं ना कि वो एवरेज है, ठीक है, मैं एवरेज हूँ, वो इतने अच्छे नंबर ला रहे हैं, भैया सिलेबस भी सेम है, अब तो मैं भी पाँच पाँच घंटे पढ़ता हूँ, फिर भी ऐसा क्या है कि उसके नंबर ज़्यादा आ रहे हैं और मेरे कम आ रहे हैं। ठीक है, आज सारे डाउट्स भी हम लोग क्लियर करेंगे। साथ ही साथ में मैं तुमको ये भी बताऊंगा कि फ़र्क जो है वो उसके दिमाग में तुम्हारे दिमाग में नहीं है, फ़र्क बस इतना है। और ये चीज़ को एक बार 10 सेकंड रिवाइंड करके फिर से भी सुनना, फ़र्क ये नहीं है कि उसकी सोचने की कैपेसिटी ज़्यादा है, उसकी पढ़ने की कैपेसिटी ज़्यादा है, फ़र्क सिर्फ इतना है कि उसको पता है कि पढ़ना कैसे है। ठीक है, और आज हम लोग यही डिस्कशन करने वाले हैं कि क्यों ऐसा होता है कि जो भी हम पढ़ रहे होते हैं वो हम भूल जाते हैं, और क्या ऐसा सबके साथ में होता है या फिर सिर्फ हमारे साथ में होता है। सारे सवालों के जवाब आज तुमको इस वीडियो के अंदर मिल जाएंगे। ठीक है, विद that being said, अगर आप नए हो चैनल के ऊपर, आप चैनल को SUBSCRIBE कर सकते हो, क्योंकि इस चैनल के ऊपर बहुत अमेजिंग वीडियोस आप लोगों के लिए आते हैं। हमारी बहुत ही बड़ी और प्यारी सी फैमिली है। साथ में आप लोगों के लिए कॉन्कर सीरीज कंप्लीटली फ्री में यूट्यूब पर चल रही है, जहां पर आपको सारे सब्जेक्ट्स देखने को मिल रहे हैं, English, Hindi, math, science, social, जिसमें आपको कॉन्सेप्ट और पीवाईक्यूज दोनों करवाया जा रहा है। विद that being said, अगर आप नए हो SUBSCRIBE कर सकते हो। बिना किसी देरी के स्टार्ट करते हैं। अब सबसे पहला सवाल ये आता है, मैं तुमको एक चीज बता देता हूं, ठीक है, मैं तुमको एक चीज बताता हूं। देखो, दुनिया में ऐसा कोई भी व्यक्ति नहीं है, अगर मैं नॉर्मल इंसानों की बात करूं तो, सुपर ह्यूमंस की बात मैं नहीं कर रहा, अगर मैं बात करता हूं दुनिया में ऐसा कोई भी इंसान नहीं है जो कि चीजों को भूलता नहीं है। ठीक है, हम इंसान हैं, हम चीजों को भूलते हैं। ठीक, तो पहली चीज, पहला पॉइंट ये है कि क्या भैया जो मैं पढ़ रहा हूं अगर वो मुझे याद नहीं रहता तो क्या वो इसी का कारण है? हाँ बिल्कुल, ठीक है। इनफैक्ट यार कोई भी इंसान नहीं है जिसको चीजें याद नहीं रहती, और ये साइकोलॉजिकली प्रूवन भी है। ठीक है, आपने फॉरगेटिंग कर्व के बारे में सुना होगा कि हम चीजें धीरे धीरे भूल जाते हैं, बहुत सारे लोगों ने इसके बारे में ज्ञान दे रखा है, है ना। तो वो जो एक कर्व होता है, इसका ये मतलब है कि अगर आपको याद चीज पढ़ते हो, याद करते हो, कल शायद आपको उसका 50-60% ही याद रहेगा, दो तीन दिन बाद शायद 30% ही याद रहेगा, और चार पांच दिन बाद तो आप भूल ही जाओगे। ठीक है, तो ये नॉर्मल है, है ना, हर किसी के साथ ये होता है। तो पहला पॉइंट तो अपना खारिज हो गया कि भैया मेरे अंदर पोटेंशियल नहीं है, सबके अंदर पोटेंशियल है, बस दिक्कत है कि हम चीज़ों को रिटेन नहीं करते। और आज मैं तुमको यही बताने वाला हूं कि हम जो भी सिलेबस पढ़ रहे हैं, ठीक है, जो भी हम प्रिपरेशन कर रहे हैं, उसको हमें रिटेन कैसे करना है। ठीक है, रिटेन का मतलब क्या है? देखो यार एक चीज़ बताओ मेरे को, रिटेन और मेंटेनेंस को हम थोड़ा सा जोड़ते हैं। तुम अगर नई गाड़ी खरीद के लाते हो, अगर तुम नई गाड़ी खरीद के लाओगे तो क्या तुम उसको ऐसे ही पड़ी रहने दोगे? नहीं, तुम उसको मेंटेन करोगे, तुम उसको रेगुलरली चलाओगे, है ना। हालांकि अभी अपनी उम्र नहीं है गाड़ी चलाने की, बट फिर भी बता रहा हूँ, एग्जाम्पल दे रहा हूँ, ठीक है। वैसे अगर तुम दिमाग को कोई इन्फॉर्मेशन दे रहे हो, दिमाग के अंदर अगर कोई इन्फॉर्मेशन फीड कर रहे हो, तो दिमाग यार, तुम्हारा जो दिमाग है ना, वो उस इन्फॉर्मेशन को बहुत ज़्यादा देर तक होल्ड करके नहीं रखेगा। तुमको बार बार उसे याद दिलाना पड़ेगा जब तक वो इन्फॉर्मेशन तुम्हारे दिमाग के अंदर स्टोर नहीं हो जाती है, ठीक है। और रिवीजन का यही एग्जैक्ट रीजन है कि हमें बार बार, ठीक है, हमें जो है बार बार एक पर्टिकुलर इंफॉर्मेशन को याद रखना पड़ता है till we understand that completely, और उसके बाद हम कभी नहीं भूलते। मुझे एक बात बताओ, तुमने गाने रिपीटेडली सुने हैं तब जाके वो गाने तुमको याद हुए, एक बार में कोई भी गाना तुमको याद नहीं होता, ठीक। दूसरा एक बहुत बड़ा प्रॉब्लम है, पहले प्रॉब्लम्स का डिस्कशन कर लेते हैं। हमारा मेन फोकस पता है क्या रहता है? प्रिपरेशन। और मैंने ये बहुत सारे बच्चों के केस में देखा है। हमको ये लगता है कि मैं जितना ज़्यादा सिलेबस कंप्लीट कर लूँगा ना, उतना मेरे लिए एग्जाम के लिए अच्छा है। पर मेरी जान, मुझे एक बात बताओ, तुमने दस दिन पढ़ाई की और दस दिन तुमने सारा जो है सब कुछ पूरा सिलेबस कवर कर लिया, लेकिन उन दस दिनों में तुमने एक भी बार जो तुमने पहले पढ़ा है उसको रिवाइज नहीं करा, तो तुम जो पढ़ रहे हो ना, एक तरीके से वो धीरे धीरे वेस्ट जा रहा है। क्यों? क्योंकि तुमने मान लो डे वन है, डे वन के दिन तुमने दो चैप्टर्स किए, डे टू के दिन भी तुमने दो चैप्टर्स किए, और तुम करते जा रहे हो, जो पढ़ा है वो रिवाइज नहीं कर रहे हो, है ना, ऐसे चलते जा रहे चलते जा रहे। मान लो डे टेन आ गया। अब मुझे एक बात बताओ, अगर मैं डे टेन पे तुम्हें इस वाले चैप्टर का कुछ उठा के पूछ लूं, क्या तुम मुझे बता पाओगे? नहीं बता पाओगे। कारण क्या है? क्योंकि बहुत पहले पढ़ा था, अब तो भूल ही गए हैं। तो एक तरीके से जो हम ये करते हैं ना प्रिपरेशन बहुत सारी एक साथ, इससे हमारी मेहनत बाद में भी बढ़ती है, क्योंकि बाद में भी चैप्टर को वापस से पढ़ना ही पड़ता है, री रीड करना ही पड़ता है, ठीक है। तो ये एक बहुत बड़ी मिस्टेक होती है जिस कारण से हमारा टाइम वेस्ट भी होता है और हम टाइम को सही से इन्वेस्ट भी नहीं कर पाते। अब हम डिस्कशन करने वाले हैं कि किस तरीके से हम अपने इस रिवीजन को इतना स्ट्रेटेजाइज कर लें कि अगर मुझे पहले दिन पढ़ा हुआ चैप्टर भी कोई पच्चीसवें दिन पूछता है तो भी मैं बिल्कुल ऐसे उसको क्विकली आंसर दे सकता हूँ, ठीक है। चलो बात करते हैं यार। देखो एसी जो है ना वो काम नहीं कर रहा, पता नहीं क्यों स्टूडियो को एसी काम नहीं कर रहा, ठीक कराने के लिए बोला है तो थोड़ा सा माफ कर देना मुझे, है ना। अब ध्यान से सुनना, ठीक है। मान लो तुम डे वन पर दो चैप्टर्स पढ़ रहे हो, पहला चैप्टर तुमने पढ़ा इलेक्ट्रिसिटी और दूसरा चैप्टर तुमने पढ़ा आउटकम्स ऑफ डेमोक्रेसी, ठीक है। अब बच्चे क्या करते हैं जनरली, ये पढ़ने के बाद सीधा नेक्स्ट स्टडी पर पहुंच जाते हैं और नए चैप्टर्स करते हैं। हमको ऐसा नहीं करना, हमको क्या करना है, जैसे आपने ये दो चैप्टर्स फिनिश किए, जैसे आपके दो चैप्टर्स फिनिश हो गए, दिन का पंद्रह से बीस मिनट का समय निकालना है, ठीक है। जब भी तुमने खत्म कर लिया उसके बाद में, ठीक। और क्या करना है, जैसे कि मान लो कि अब तुमने आर एनवायरनमेंट इलेक्ट्रिसिटी कर लिया और आउटकम्स कर लिया, ठीक है, सो सॉरी इलेक्ट्रिसिटी कर लिया और आउटकम्स कर लिया, है ना। अब क्या करो, जैसे तुमने इलेक्ट्रिसिटी क्या है, अब इलेक्ट्रिसिटी को रिकॉल करो। क्या करोगे, इलेक्ट्रिसिटी को रिकॉल करोगे। कैसे करना है भैया ये मैं बताता हूं। The correct term is recall. देखो इलेक्ट्रिसिटी खोला, चैप्टर खोला, है ना, और इसके टॉपिक्स एक एक करके देखना चालू किया। इलेक्ट्रिसिटी मैंने खोला और टॉपिक देखा, पहला टॉपिक देखा, बुक बंद कर दी, ठीक है, सिर्फ टॉपिक देखा और बुक बंद कर दी, और याद करना चालू किया कि मैंने इस पर्टिकुलर टॉपिक में क्या पढ़ा था, ठीक है, वो मैंने बोलना चालू कर दिया, वो मैंने दूसरे किसी को एक्सप्लेन करना चालू कर दिया। मान लो आसपास कोई भी नहीं है, सामने पड़े कंप्यूटर को एक्सप्लेन करना चालू कर दो, इधर पड़े कबर्ड को एक्सप्लेन करना चालू कर दो, पर एक्सप्लेन करो, ठीक है। वो टॉपिक देखा, जैसे वो टॉपिक देखा बंद कर दिया, रिकॉल करना चालू किया मैंने क्या पढ़ा था और एक्सप्लेन करना चालू कर दिया। फिर दूसरे टॉपिक पर आए, सेम चीज़ की, तीसरे टॉपिक पर आए, सेम चीज़ की, चौथे टॉपिक पर आए, सेम चीज़ की, ठीक है। इससे होगा क्या, इससे आपका रिकॉल बनते जाएगा कि जो मैंने पढ़ा है मुझे वो याद है, साथ ही साथ आप उसको एक्सप्लेन भी कर रहे हो, है ना। एक कोई ऐसा पर्टिकुलर टॉपिक आएगा जो कि शायद आपको याद नहीं होगा और वही आपका सबसे स्ट्रांग पॉइंट होगा। क्यों? क्योंकि आपने उसी दिन पकड़ लिया कि ऐसा कौन सा टॉपिक है कि जो मेरे लिए टफ था और ये बाद में मुझे दिक्कत देता, पर मैंने आज ही इसको पकड़ लिया, तो आज इसको फटाफट से रिवाइज कर लेते हैं, ठीक है। तो उसको टाइम दो पाँच दस मिनट का और रिवाइज कर लो, ठीक है। सेम चीज़ करनी है अपने को इसके साथ में, इसको भी रिकॉल करना चालू कर दो, टॉपिक देखो, बोलना स्टार्ट करो कि ये था, ये था, ये था। फिर मान लो कोई एक पर्टिकुलर डेटा याद नहीं आ रहा, बुक खोल के देख लिया, हाँ ये मुझे याद नहीं है, उस पर आपने सर्कल मार दिया, ठीक है। इससे क्या हो रहा है कि आपने जो पढ़ा है वो आप एक बार रिकॉल भी कर रहे हो, और जो आपको याद नहीं था या फिर जो आपको टफ लगा वो आपने फिर से पढ़ लिया, ताकि आपका एक रिविजन पूरा हो गया, ठीक है। इसको हम रिकॉल बोलेंगे, पहले दिन के लिए हम इसको रिकॉल बोलेंगे। अब डे टू पर आ जाओ, ठीक है। डे टू पर जो है ना, आप दो नए चैप्टर करोगे। मान लो कि अभी आप आर एनवायरनमेंट कर रहे हो और इधर आप कर रहे हो मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्रीज, ठीक है, मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्रीज कर रहे हो, है ना, शॉर्ट फॉर्म में लिख रहा हूं दोनों को। अब क्या होगा, अब होगा ये, ठीक है, आप इन दोनों को पढ़ोगे और सेम चीज करोगे, सेम चीज आज भी फॉलो करोगे, ठीक है, कि पंद्रह बीस मिनट निकाले, थोड़ा बहुत मैंने आर एनवायरनमेंट को देखा, खोल के टॉपिक्स देखे, रिवीजन करना स्टार्ट किया, रिकॉल करना स्टार्ट किया, फिर वही सेम चीज मैंने मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्रीज के साथ में की। लेकिन आज एक चीज ध्यान रखना कि आपको डे वन का भी रिवाइज करना है, ठीक है, तो इसलिए आपका रिवीजन का टाइम जो है वो थोड़ा सा बढ़ जाएगा। अब डेली बेसिस पर भैया मैं कितना रिवीजन का टाइम दूं, मैं तुमको बताता हूं। अगर तुम एक से डेढ़ घंटा भी डेली अपनी पढ़ाई के अलावा कह रहा हूं मैं रिवीजन पर डाल देते हो, तो एक तरीके से तुम्हें पुराना कोई भी चैप्टर पूछ लिया जाए उसको तुम कभी नहीं भूलोगे। और एक से डेढ़ घंटा में क्यों कह रहा हूं मैं तुमको अभी बताऊंगा, ठीक है। हो गई सेम चीज। अब क्या किया, अब डे टू का रिवीजन हो गया, अब डे वन पर आ गए, ठीक है। आज कंपैरेटिवली तुमको डे वन का रिवाइज करने में कम समय लगेगा, क्योंकि तुम कल ऑलरेडी वो चीज रिकॉल करके आ चुके हो। तुम फटाफट फटाफट देख लोगे, हाँ याद है, याद है, याद है, याद है। आज भी हो सकता है कि डे वन में कुछ याद तुमको ना रहे, थोड़ा समय लगाओ, उसको फिर से पढ़ लो और फिर से रिकॉल कर लो, ठीक है। हो गया डे टू भी खत्म। अब डे थ्री पर आ जाओ, ठीक है। अच्छा, by the way by the way अगर आपको पुराने चैप्टर्स रिवाइज करने हैं विद एग्जिस्टिंग चैप्टर्स तो आप वन पेज नोट्स का इस्तेमाल कर सकते हो, ठीक है। ये जो वन पेज नोट्स है मैंने तुमको प्रोवाइड कर रखे हैं, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, ठीक है। इसके अंदर क्या है, फ्री है कंप्लीटली। पूरे जो चैप्टर्स है ना, उन चैप्टर्स को एक पेज में समराइज कर दिया है, जिससे कि तुम अगर आज कुछ पढ़ रहे हो और पुराना रिवाइज करना है तो वो वन पेज नोट के थ्रू तुम पुराना फटाफट से रिवाइज कर सकते हो कि हाँ इस चैप्टर में ये ये था, ठीक है, जिससे कि तुम वो चैप्टर भूलोगे भी नहीं। तो वन पेज नोट्स का इस्तेमाल कर सकते हो, लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया। अब आते हैं डे थ्री पर। डे थ्री पर मान लो तुम क्या कर रहे हो, रिप्रोडक्शन पढ़ रहे हो, और इसी के साथ तुम क्या पढ़ रहे हो, तो मान लो कि नेशनलिज्म इन इंडिया पढ़ रहे हो, है ना। सेम चीज करोगे, दिन खत्म हुआ, रिप्रोडक्शन और नेशनलिज्म को जो है हमने रिवाइज कर लिया, है ना। सेम टेक्निक से पंद्रह बीस मिनट लगाए। मैं आज के रिवीजन के लिए कह रहा हूं कि पंद्रह से बीस मिनट लगाओ, और कल परसों के रिवीजन के लिए भी कह रहा हूं कि कुछ समय लगाओ, मिला के कह रहा हूं कि आपको एक से डेढ़ घंटे का समय लग सकता है, है ना। अब हो गया ये, ठीक है, हो गया। आपने रिप्रोडक्शन पढ़ लिया, आपने नेशनलिज्म पढ़ लिया, दोनों को रिवाइज कर लिया, रिकॉल कर करके वही जो सेम टेक्निक मैंने तुमको बताई। अब इसके होने के बाद में डे टू को जो किया था वो रिवाइज कर लो। वो रिवाइज करोगे तो उसमें कम समय लगेगा क्योंकि ऑलरेडी वो चीज़ तुम कल रिकॉल कर चुके हो, है ना। पाँच दस मिनट लगेंगे, फटाफट रिकॉल कर लो, काम तुम्हारा हो गया, ठीक है। फिर डे वन पर आ जाओ। अब जब डे वन पर आओगे ना, ये चीज़ तुम ऑलरेडी दो से तीन बार रिवाइज कर चुके हो। अब तो ऐसा हो गया कि तुम बुक खोले बिना ही टॉपिक्स बोल सकते हो, ठीक है, समझ रहे हो बात को, इस हद तक आप पहुंच चुके हो, है ना। तो अब क्या होगा ना, धीरे धीरे जैसे आप आगे जाते जाओगे वैसे वैसे आपको ये डे वन डे टू वाले चैप्टर्स इतने ज्यादा क्लियर हो जाएंगे कि एक टाइम के बाद में अगर आप इनको रिवाइज नहीं भी करते और सीधा भी एग्जाम में जाकर लिख कर आते हो तो भी आपको ये याद रहेंगे। खुद ट्राई करके देखना, समय अभी अपने पास में है, खुद ट्राई करके देखना, है ना। तो इसलिए मैं कह रहा हूँ कि डेली बेसिस पर अगर पुराने रिवाइज करोगे यूजिंग, अगर चाहो तो तुम बुक खोल के रिवाइज कर सकते हो या फिर वन पेज नोट यूज कर सकते हो एक तरीके से, ठीक है। इससे होगा क्या कि पुराना जो है इतना याद रहेगा कि कभी नहीं भूलोगे, ठीक है। क्लियर है यहाँ तक? और इसके बाद पता क्या होगा, एक टाइम बाद ऐसा होगा कि आपको सिर्फ कुछ टॉपिक्स नहीं आ रहे और वो टॉपिक्स आपको रिवाइज करने हैं, पूरा चैप्टर रिवाइज करने की जरूरत नहीं पड़ेगी, सिर्फ कुछ टॉपिक्स ऐसे होंगे जो कि आपको रिवाइज करने रहेंगे, बाकी का पूरा चैप्टर आपको क्लियर रहेगा। और इस तरीके से दिन का सिर्फ एक से डेढ़ घंटा देने से तुम मुझे बताओ कि कौन सी ऐसी ताकत है जो कि तुमको रोक सकती है अच्छे नंबर लाने से। ऐसा क्या है अब जो तुमको रोक रहा है? भाई तुमको पूरा सिलेबस याद है, तुम्हारी प्रिपरेशन तगड़ी है, सिर्फ ये पंद्रह बीस तीस मिनट निकाल के अगर तुम डेली बेसिस पर नया और पुराना, सॉरी एक घंटा निकाल कर नया और पुराना रिवाइज कर सकते हो, है ना, और अपनी प्रिपरेशन में चार चांद लगा सकते हो, तो किसी ने तुमको रोका है? ठीक है। और कोई फर्क नहीं होता। देखो तुमको एक चीज़ बताता हूँ, <coughs> सो सॉरी, ठीक है, शायद एक कट हो ना हो पता नहीं, पर ये वीडियो बिल्कुल ऐसा था जो मैंने एक टेक में लिया है क्योंकि मैं चाहता ही था कि तुमसे एक टेक में बात करूं। कोई भी फर्क नहीं है टॉपर में और तुम में। बताओ तुमको एक सरल सी बात है, ऐसा नहीं कि उसकी बुद्धि बहुत एक्सपांड हो गई है, उसको सब कुछ नॉलेज है दुनिया का, ऐसा कुछ भी नहीं है, ठीक है। उसको बस ये पता है कि जो दिमाग हमारे पास में है उसको कौन सी सही जगह लगाना है। अब तुम मुझे बताओ, अगर तुम सिर्फ चैप्टर्स करके आगे बढ़ जाते, बाद में फिर से हमको मजदूरी करनी पड़ती, ठीक है, बाद में फिर से हमको वो चैप्टर जो है वो शुरुआत से पढ़ने पड़ते, तो आखिरी में क्या होता पता है, वो री रिविजन नहीं होता, वो री रीडिंग होती है ना, वो री रीडिंग होती जो कि हमको अवॉइड करनी है। अच्छा, एक चीज़ मैं मान के चल रहा हूँ कि जब भी आप चैप्टर पढ़ रहे हो, आप एटलीस्ट अंडरलाइन या फिर हाईलाइट करके चल रहे हो, क्योंकि आप रोज के बेसिस पर रिकॉल तो कर रहे हो, वेल एंड गुड, पर ठीक है, पर जब एग्जाम का आखिरी समय आएगा ना, तब हमको एक साथ सारा रिवीजन करना रहेगा और तब ये जो हाईलाइटेड पोर्शन है ये ज्यादा काम आएगा, ठीक है। तो I hope I am very clear with everything, ठीक है। आई होप कि सब तुमको क्लियर हो चुका होगा। अगर अब तुम आज की डेट देखना, आज आज क्या करना, ये भी जब भी तुम वीडियो देख रहे हो पढ़ लेना जो भी तुम्हारा बचा हुआ है, और फिर पुराना रिवाइज करने जाना। ऐसा बहुत बार होगा कि पुराना मुझे याद नहीं आ रहा है, वो इसी कारण से नहीं याद आ रहा है क्योंकि हमने उसको रिवाइज ही नहीं किया। और अब से ये चीज़ फॉलो करना, क्यों? क्योंकि ये चीज़ तुमको बहुत हेल्प करेगी, ठीक है। और इससे तुम काफ़ी हद तक अपना काफ़ी सिलेबस भी कर लोगे और पुराना भूलोगे भी नहीं। देखो ऐसा होता है कि हो सकता है कि तुम्हारा शायद हंड्रेड परसेंट सिलेबस ना हो, पर जितना हुआ है तुम एटलीस्ट उसके लिए श्योर रहोगे कि इतना तो मैं फोड़ के आऊंगा, ठीक है। विद दैट बीइंग सेड, अगर आपको कोई भी डाउट हो आप मुझे Instagram पर स्टोरीज में टैग कर सकते हो, मैं अपनी आईडी के लिंक नीचे दे दूंगा। और Padhle के Telegram चैनल पर भी कुछ अपडेट्स आते रहते हैं, आप वहां पर भी जा सकते हो, है ना। और अगर आप नए हो SUBSCRIBE कर सकते हो। मैं उम्मीद करता हूँ कि इस इस वीडियो से कुछ वैल्यू ऐड हुई होगी आपके जीवन में, है ना। और अगर SUBSCRIBE नहीं किया है, लाल बटन को दबा के SUBSCRIBE कर सकते हो, क्योंकि अथर्व भैया और पूरी टीम आप लोगों के लिए ऐसे ही वीडियोस लाते रहते हैं। विद दैट बीइंग सेड, जय हिंद, वंदे मातरम। यार देखो, तुम आराम से अच्छे नंबर ले आओगे, हम तुम्हारे साथ में हैं और तुम खुद अपने साथ हो। दैट बीइंग सेड, जय हिंद, वंदे मातरम, एंजॉय करो। We will meet in the next one, till then good bye.